नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा की मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तथा एनफोर्समेंट सब इंस्पेक्टर तथा स्टेनो एएसआई का फॉर्म जिन्होंने भरा है उन सभी छात्रों के लिए रोज शाम को आठ बजे ये वीडियो हम लेकर आ रहे हैं। आज सेट नंबर है 63, लगाते हैं इस टेस्ट को। लेकिन एक रिक्वेस्ट मैं और करूंगा आपसे कि जी हाँ, ये वीडियो कम से कम उन दोस्तों को अपने शेयर करें जो कि दूर दराज के गाँव में बैठ के तैयारी कर रहे हैं। वो गरीब छात्र जहां तक उनके पढ़ने के लिए सुविधाएं नहीं पहुंच पा रही है, ये वीडियो कम से कम शेयर कीजिए ताकि उनको ये सारे प्रश्न जिनका भी एग्जाम निकला है या जिन्होंने फॉर्म भरा है अगले एग्जाम के लिए, तो उन तक ये क्वेश्चन पहुंचे और वो भी सेट प्रैक्टिस कर सकें। चलिए, इतना काम प्लीज कर दीजिएगा आप लोग और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप तक जाए। जी हाँ, बेल आइकन दबाने के बाद तभी ये नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगा। दोस्तों, सुबह में एक वीडियो और आपको दिया जा रहा है, ये वीडियो आप लोग जरूर देखिए। जी हाँ, अलग अलग टॉपिक से अलग अलग क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं। साइंस के हो रहे हैं, कभी आर्ट्स के होते हैं, तो कभी आपके स्टैटिक जीके का पार्ट होता है। तो ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होता है, इसको जरूर देखिए आप लोग सुबह में, ठीक है, नौ बजे। चलिए लेकर चलते हैं दोस्तों आपको आज के पहले प्रश्न पे, जो कि सेट नंबर 63 से हम पूछे जाएंगे। चलिए जी हाँ, चलिए पहला क्वेश्चन है कि भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितने महान शक्तियां यानी कि महाजनपद जिसे हम लोग कहते थे अस्तित्व में थी। चलिए आंसर कीजिएगा और जिनको जितना उत्तर आता है उतना ही करेंगे। निगेटिव मार्किंग भी है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, है ना। ये नहीं कि सभी क्वेश्चन मतलब करते जा रहे हैं, यहाँ पे स्किप करना भी होता है, स्किप कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं क्वेश्चन को, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि सही उत्तर देने का, ठीक है, निगेटिव नहीं ज्यादा करने का। भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो महान जनपद थे वो कितनी थी? तो याद रखिएगा दोस्तों सोलह थी टोटल। जिनका उत्तर डी आ रहा है नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और महावीर के समय जो अनुयायियों के मूलतः जो एक निर्ग्रंथ कहा जाता था उसको, ठीक है, महावीर के समय, लेकिन गौतम बुद्ध के समय महान जनपद कहलाता था, ठीक है, जिनमें कि सोलह महान शक्तियां शामिल थी, ठीक है। और गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था दोस्तों, बता सकते हैं आप लोग? बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग, उत्तर कर रहे हैं सिद्धार्थ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहां पे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? भारत के कौन से संविधान अनुच्छेद का, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। स्टार मार्क लगा सकते हैं आप लोग इस क्वेश्चन पे, ये क्वेश्चन पूछ सकता है, एक्सपेक्टेड है ये क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है। तो कौन सा आर्टिकल है ये समान नागरिक संहिता संबंधित संबंधित है? बिल्कुल आर्टिकल, जी हाँ दोस्तों चौवालीस, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और आर्टिकल छियालीस क्या कहता है आपको?
पता है आप लोग को आर्टिकल 46 क्या कहता है? आर्टिकल 46 राज्य सरकारों की अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों और उन अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए एक शैक्षणिक तथा आर्थिक हितों में पूर्ति हेतु विशेष निर्देश देता है। किसके तहत? तो आर्टिकल 46 के तहत, ठीक है। किसके लिए? तो अनुसूचित जातियां तथा अनुसूचित जनजातियां और अन्य पिछड़ा वर्ग के छात्रों को या उन ऐसे लोगों को शैक्षणिक तथा आर्थिक हितों में पूर्ति करता है। देखिए मैं एक इसका एग्जाम्पल बताता हूं आर्टिकल 46 का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा आप लोग। बीपीएससी का अभी ऑफिशियल वेबसाइट खोलिएगा आप लोग, वहां पे, और सॉरी माफ कीजिएगा, बिहार पीआरडी का, ठीक है, बिहार पीआरडी का, ठीक है, पीआरडी का यहाँ पे वेबसाइट खोलिएगा। जिन्होंने भी बीपीएससी का जो छात्र यहाँ पे अनुसूचित जाति जनजाति से आते हैं वो छात्र को यहाँ पे पचास हजार मिल रहा है जिन्होंने बीपीएससी का प्रीलिम्स निकाला है। ये सरकार के द्वारा दिया जा रहा है, तो ऐसा नहीं है कि बिहार सरकार खुश होकर दे रही है उनको, ठीक है, ये आपके संविधान में इनका अधिकार है, ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। यहां से एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया, इसके बारे में मैंने एजुकेशन की 86 पे बताया भी है, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं, कल ही बताया है इसके बारे में। क्वेश्चन नंबर थर्ड दोस्तों, दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताइए। दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताइए, जल्दी से आंसर कीजिएगा। बिल्कुल वो श्रीलंका से थी, जी हाँ, याद रखिएगा, दुनिया का पूछा गया है, भारत की नहीं। भारत का पूछे तो इंदिरा गांधी बता सकते थे, लेकिन दुनिया का पूछा गया है यहाँ पे, तो आपको आंसर क्या कर रहे हैं यहाँ पे, भंडार नायक। जी हाँ, यहाँ पे आंसर कीजिएगा, it's a B. जी हाँ, श्रीलंका से है ये, नोट कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। ये भारत की नहीं, पूरे सॉरी माफ कीजिएगा, दुनिया की ये पहली प्रधानमंत्री बनी है महिला में। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। भारत सरकार द्वारा स्थापित किस पैनल में चीनी उद्योग पर से पूर्ण नियंत्रण हटाने का सुझाव दिया गया है? चलिए ये अच्छा सवाल है, थोड़ा करंट का भी है। भारत सरकार द्वारा स्थापित रंगराजन पैनल जो है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, रंगराजन पैनल जो है, यहां से दोस्तों आपको चीनी उद्योग पर पूर्ण नियंत्रण हटाने का हटाने का सुझाव दिया जा चुका है। अच्छा, कुछ क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूं यहाँ पे कि जो व्यवसायिक हमारा बैंक है, है ना, व्यवसायिक बैंक, वो कौन से पैनल के तहत आता है, नाम बता सकते हैं क्या आप लोग? जो हमारा कमर्शियल बैंक है, जो हमारे भारत का कमर्शियल बैंक है जितना भी, वो आता है दोस्तों राम सेवक पैनल के तहत, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और और अगर डेटा सुरक्षा, जो आप लोग डेटा यूज करते हैं, डेटा सुरक्षा यानी कि जो आपका डेटा, आपके बारे में सारा डेटा, आपके इंफॉर्मेशन, वो कौन सुरक्षित करता है, किस पैनल के तहत आता है, ये पता है क्या? बिल्कुल याद रखिएगा, श्री कृष्ण पैनल, ठीक है। ये तीनों इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने तीनों के बारे में बता दिया है। राधेश्याम पैनल जो है, जो आपके दवाइयां होती हैं, औषधियां होती हैं, उनकी विक्रेता संघ के लिए ये बनाया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों फाइव, यह सिक्किम के लिंबू समुदाय का पारंपरिक वाद्य यंत्र है। चलिए ये क्वेश्चन बता चुका हूं मैं, आ, सुबह का वीडियो अगर आप लोग देख रहे हैं तो वहां पे ये वाद्य यंत्र से और घरानों से रिलेटेड मैंने एक वीडियो दिया है, तो बताएं कौन सा है ये। यह सिक्किम के लिंबू समुदाय का पारंपरिक वाद्य यंत्र है, जल्दी बताइएगा। बिल्कुल याद रखिएगा छ्याप ब्रुंग, इसको कहते हैं छ्याप ब्रुंग, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। अच्छा, सिक्किम की राजधानी कहाँ है ये आपको पता है क्या? सिक्किम की राजधानी कहाँ होती है? जी हाँ बिल्कुल गंगटोक। जितने लोग उत्तर कर रहे हैं आंसर कीजिएगा गंगटोक, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, इसका स्थापना कब हुआ था ये पता है क्या आपको? देखिए क्वेश्चन पे क्वेश्चन बहुत बनते चले जाएंगे, है ना, तो आंसर कीजिएगा 1975 में इसका स्थापना हुआ था, ठीक है, इस राज्य का, सिक्किम का। क्वेश्चन नंबर दोस्तों सिक्स, उस दर्रे का नाम बताइए जिसमें कि उत्तराखंड में तीर्थयात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। जल्दी से आंसर कीजिएगा। उस दर्रे का नाम बताइए जिसे कि उत्तराखंड में तीर्थयात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। दोस्तों आंसर कीजिएगा लिपुलेख। नोट कर लीजिएगा क्या आंसर करेंगे आप लोग यहाँ पे, it's a D. Answer क्या हो जाएगा? लिपुलेख। जी हाँ, लिपुलेख दर्रा है, उत्तराखंड में पाया जाता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये तीर्थयात्रियों का कैलाश मानसरोवर के लिए सबसे प्रयोग किए जाने वाला एक, ठीक है, क्या है, वर्ड है, ठीक है, लिपुलेख, ठीक है, क्या है ये? तो तीर्थयात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर में यात्रा करने जाने वाला प्रयोग है ये। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में कौन सा रूप, जी हाँ नोट कर लीजिएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा रूप यहाँ पे बकमिनस्टर फ्लूरिन, नोट कर लीजिएगा, इसका नाम है बकमिनस्टर फ्लूरिन का एक अपरूप है। चलिए आंसर कीजिएगा सोच समझ के, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे आंसर हमारा सी हो जाएगा, it's a carbon is the right answer. Note कर लीजिएगा आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, it's a C carbon. Question number eight पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एल्डिहाइड है? एल्डिहाइड कौन सा है दोस्तों? एल्डिहाइड किसे कहते हैं इनमें से, जल्दी से बताइएगा आप लोग यहाँ पे। याद रखिएगा प्रोपनल है, प्रोपनल, नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा सी हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। उस ग्रंथि का नाम बताएं जो कि अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करती है। उस ग्रंथि का नाम बताना है, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी गया है। तो आंसर कीजिएगा दोस्तों प्यूटरी ग्रंथि। जी हाँ नोट कर लीजिएगा, it's a pituitary ग्रंथि, नोट कर लीजिएगा। जी हाँ, ऐसी ग्रंथि जो कि अन्य अंतःस्रावित ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राजशाही राज्यों में से एक नहीं है जो कि सातवीं और छठी सदी के शुरू में ईसा पूर्व भारत में मौजूद है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे कौन सा है राजशाही राज्यों में से एक नहीं है जो कि सातवीं और छठी सदी के शुरू में ईसा पूर्व भारत में मौजूद है?
बिल्कुल आंसर कीजिएगा बी, वैशाली। जी हाँ, वैशाली राजशाही राज्यों में से एक वो है जो कि नहीं है। जी हाँ, सातवीं और छठी सदी के शुरू में ईसा पूर्व में भारत में मौजूद नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, भारत में कुल कितने महाजनपद थे? सोलह थे, ठीक है, ये पहले क्वेश्चन में बताया मैं आपको, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। सार्क की पहली महिला महासचिव कौन थी? सार्क की, सार्क एक संगठन है दोस्तों, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, सार्क एक संगठन है, आ, कुछ देशों का समूह है, ठीक है, जो कि दक्षिण एशियाई क्षेत्र का सहयोग संगठन कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये बताइएगा कि इसमें पहली महिला सचिव कौन थी? बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं अगर आप लोग उत्तर कर रहे हैं फातिमा ध्यान सैयद, नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा डी हो जाएगा। ओके, अच्छा एक क्वेश्चन यहां से बनता है, बिल्कुल, सार्क का मुख्यालय कहां पर है दोस्तों? सार्क का मुख्यालय जो है दोस्तों याद रखिएगा नेपाल में है, ठीक है, जिसकी राजधानी काठमांडू है, काठमांडू शहर में है, ठीक है। इसकी स्थापना दोस्तों आपको बता दें कि 8 दिसंबर 1985 को किया गया था, लिख लीजिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है, इससे इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में आपको बता दे रहा हूं, ठीक है। अच्छा एक और है दोस्तों, बिम्स्टेक कहते हैं उसको, ठीक है। बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ है? बिम्स्टेक का नाम सुना है क्या आप लोगों ने? ये भी कुछ देशों का समूह देश है, समूह ग्रुप है, ठीक है, बिम्स्टेक। ये इसका मुख्यालय कहाँ है आपको पता है क्या? बिल्कुल याद रखिएगा बांग्लादेश, ढाका, ठीक है। अच्छा बिम्स्टेक जो है बंगाल की खाड़ी में जुड़े हमारे जितने भी पड़ोसी मुल्क हैं उनमें सात देश का ये समूह है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व भारत सरकार द्वारा पहले स्थापित किया गया था? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे कमेंट कीजिएगा कि बिम्स्टेक में कौन-कौन से देश शामिल है। मैंने बता दिया है कि सात देश शामिल है, जितने भी बंगाल की खाड़ी से जुड़े हुए देश हैं हमारे पड़ोसी मुल्क हैं हमारे, वो सभी हैं। तो सात वो देश हैं, कौन-कौन वो सात देश हैं जिनका नाम आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में एक साथ जरूर कीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले जो कमेंट करेगा कल मैं उनका नाम जरूर लूंगा, ठीक है। तो यहां पे बताइएगा कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व भारत सरकार द्वारा पहले स्थापित किया गया है। बिल्कुल याद रखिएगा आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर है सबसे पहले स्थापित किया गया ये रिजर्व है भारत सरकार के द्वारा, नीलगिरी बायोस्फीयर। ओके, अच्छा नीलगिरी कहाँ पर है? तो ये केरल और तमिलनाडु की सीमाओं पर स्थित है नीलगिरी, याद रखिएगा। हम्म चलिए, और इसका आ, सबसे ऊंचा चोटी, नीलगिरी का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा याद है आपको? मैं कल भी बताया था इसके बारे में, तो डोडा बेटा, ठीक है, याद रखिएगा Doddabetta is the right answer. सबसे ऊंची चोटी है, छब्बीस सौ सैंतीस मीटर ऊंचाई है इसकी, छब्बीस सौ सैंतीस मीटर की ऊंचाई है। क्वेश्चन नंबर तेरह पे चलते हैं। निम्नलिखित में से उस राज्य का नाम बताइए जो कि चंद्रगुप्त प्रथम को लिच्छवियों ने दहेज में मिला था।
उस राज्य का नाम बताएं जो कि चंद्रगुप्त प्रथम को लीचियों से दहेज में मिला था। आंसर कीजिएगा ए पाटलिपुत्र। नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा ए हो जाएगा पाटलिपुत्र। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों 14, चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था दोस्तों? पुलकेशिन प्रथम थे। ये आपको मैं बहुत बार बता चुका हूं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप स्टार मार्क लगा लीजिएगा, पूछा गया प्रश्न है। अच्छा, चालुक्य वंश के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां हैं, जैसे कि कौन इसकी रचना पृथ्वीराज रासो से मिलती है। चलिए, किसकी रचना पृथ्वीराज रासो में से मिलती है हमें? तो चंद्रबाई की, याद रखिएगा दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 दोस्तों, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष में शुरू किया गया था? आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 15 का। यहाँ पे आप लोग जो भी लोग देख रहे हैं वीडियो, आंसर कीजिएगा कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर जो है 1973 में, जी हाँ आंसर हमारा डी हो जाएगा, 1973 में प्रारंभ किया गया था। आज बहुत लोग का उत्तर गलत आ रहा है, ठीक है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ आ रहा होगा क्योंकि आज बहुत लोग सोच रहे हैं कि शायद सभी आंसर डी ही मिल रहा है यहाँ पे, और बहुत लोग उसके चक्कर में गलत भी लगा रहे होंगे, लेकिन आंसर सही सही कीजिएगा और लास्ट में कैलकुलेट करके नंबर जोड़िएगा। हर क्वेश्चन का 2 नंबर है और गलत आंसर का 0.2 नंबर काट लिया जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। अब दोस्तों, सामूहिक लोक नृत्य है, कौन सा ये इनमें से सामूहिक लोक नृत्य है जो कि सिक्किम के लोगों के संरक्षण देवता कंचनजंगा के सम्मान में किया जाता है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे एक लोक नृत्य है जो कि सामूहिक लोक नृत्य है, इसका नाम है दोस्तों it's a सी चू फाट। नोट कर लीजिएगा, it's a चू फाट। यह एक सामूहिक लोक नृत्य है जो कि सिक्किम के लोग इसको करते हैं अपने देवताओं के लिए, और कंचनजंगा के सम्मान में ये अवार्ड भी दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 17, निम्नलिखित में से किस में, जी हाँ निम्नलिखित में से किस में फल की बहुत तेज सुगंध आती है? चलिए ये क्वेश्चन नंबर है दोस्तों आपका 17, आंसर कीजिएगा जल्दी से आप लोग यहाँ पे, बिल्कुल उत्तर सही कीजिएगा यहाँ पे इथाइल एसीटेट। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे आंसर क्या होगा, इथाइल एसीटेट, जो कि फल की बहुत तेज सुगंध आती है यहाँ से। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे आंसर क्या होगा, it's a B हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे 18, भारतीय संविधान में गणतंत्र तक, जी हाँ गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली के विचार किस संविधान से लिया गया है? चलिए कौन से देश के संविधान से लिया गया है, आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे it's a C France से लिया गया है। ठीक है, मैं कुछ क्वेश्चन यहाँ पे पूछता हूं आपसे, इनसे जुड़े हुए हैं संविधान से ही। अच्छा, राज्य का नीति निर्देशक तत्व कौन से देश से लिया गया है? राज्य का नीति निर्देशक तत्व, याद रखिएगा आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है। अच्छा, मूल अधिकार और उद्देशिका का विचार कहां से लिया गया है? मूल अधिकार और उद्देशिका का अधिकार विचार वो लिया गया है यूएसए से, अमेरिका से, ठीक है। अच्छा, समवर्ती सूची और उद्देशिका की भाषा, समवर्ती सूची उद्देशिका का भाषा तो ऑस्ट्रेलिया से, ये भी याद रखिएगा, ये तीनों इंपॉर्टेंट था। क्वेश्चन 19 पे चलते हैं। चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। चालुक्य राजा जो पुलकेशिन द्वितीय थे उनको किसने पराजित किया था? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हमारा हो जाएगा B is the right answer, Narasimha Varman प्रथम ने किया था द्वितीय को पराजित, ठीक है। और ये जो थे नरसिंह वर्मन प्रथम जो, ये पल्लव वंश के महानतम शासक हुआ करते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार किसको है? राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार किसको है? बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग, अगर उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे ए, राष्ट्रपति को। जी हाँ, उत्तर यहाँ पे ए हो जाएगा। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछूंगा मैं आपसे यहाँ पे कि राष्ट्रपति जो है राज्यसभा में कितने सदस्यों को नामित करता है? राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को नामित करता है, पता है आपको? तो कुल बारह सदस्यों को, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन दोस्तों, कोशिका यानी कि सेल जिसे कहते हैं, उसका पावर प्लांट किससे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा it's a C, mitochondria को कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आंसर कीजिएगा माइटोकॉन्ड्रिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, किस विटामिन को अपनी प्रतिक्रिया के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है? चलिए आंसर कीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। किस विटामिन को अपनी प्रतिक्रिया के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है? बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग, अगर उत्तर कर रहे हैं बी ट्वेल्व, जी हाँ, आंसर हमारा डी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए, जो कि सिर्फ इसी विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, ये भी आपको बता देते हैं, ठीक है। कोबाल्ट का कोई भी टॉपिक पूछे अगर विटामिन से तो बी बी ट्वेल्व भी बता देना है वहां पे, ठीक है। चलिए, कंफ्यूजन नहीं होना वहां पे बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चलिए, स्थिर वैज्ञानिक शब्दों को वर्णित करने के लिए उपसर्ग के रूप में कौन सा शब्द का उपयोग किया जाता है? आंसर कीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, स्थिर वैज्ञानिक शब्दों को वर्णित करने के लिए कौन से उपसर्गों के रूप में इसको लिया जाता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, आइसो शब्द, ठीक है, याद रखिएगा कांस्टेंट साइंटिफिक टर्म्स जो है इसको हम लोग कहते हैं आइसो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों 24। देखिए वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए यार, बहुत ही आपके लिए मेहनत हो रहा है यहाँ पे, और ये मेहनत का रंग आप लोग रिजल्ट लाकर दिखलाइए मेंस में तो मजा आ जाएगा, ठीक है। चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, गैंग, जी हाँ, गैंगकोंड चोलपुरम का मंदिर बनवाया गया था।
आंसर कीजिएगा किसके द्वारा बनाया गया था? जी हाँ, गंगईकोंड जो है ये चोलपुरम का मंदिर किसने बनवाया था? तो याद रखिएगा दोस्तों राजेंद्र प्रथम के द्वारा बनाया गया था। आंसर हमारा बी हो जाएगा, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 25, दुर्गापुर, भिलाई तथा राउरकेला इस्पात कारखानों की स्थापना पंचवर्षीय योजना में हुई थी। चलिए कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत इसकी स्थापना हुई थी? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हो जाए दोस्तों दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला जो ये तीनों ये आपके इस्पात कारखाने थे, ये हुआ था दोस्तों द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत, ठीक है। और बोकारो स्टील प्लांट के बारे में अगर पूछ लें तो यहाँ पे तो आंसर कीजिएगा दोस्तों द्वितीय, आंसर बी हो जाएगा। अगर आपसे पूछें कि बोकारो स्टील प्लांट का, तो ये हुआ था दोस्तों 1968 में, ठीक है, झारखंड में है ये, ठीक है, और रशिया के सहयोग से ये बना था बोकारो स्टील प्लांट, झारखंड में है बोकारो शहर जो है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है ये अवकाश के दौरान स्थापित भिलाई स्टील 1955 में बनाया गया था छत्तीसगढ़ में, ठीक है, जो कि अभी वो भी रशिया के द्वारा ही सहयोग से बना था। लेकिन जो राउरकेला में था आपका 1955 में ही बना था स्टील प्लांट, वो जर्मनी के सहयोग से बना था। और जो दुर्गापुर वाला है दोस्तों वो पश्चिम बंगाल में है, वो ब्रिटेन के सहयोग से बना था। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि दुर्गापुर स्टील प्लांट जो है किसके सहयोग से बना था, तो ब्रिटेन के, राउरकेला तो जर्मनी के जो कि उड़ीसा में है, और भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में है ये बना था किसके, तो जी हाँ नोट कर लीजिएगा यहाँ पे आप लोग रशिया के, ठीक है, और बोकारो भी रशिया के। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 26, हेपेरिन का निर्माण किसके द्वारा होता है? हेपेरिन का निर्माण किसके द्वारा होता है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। हेपरिन का निर्माण दोस्तों होता है डी यानी कि यकृत के द्वारा। आंसर हमारा डी हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 27 पे चलते हैं। अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? अक्रिय गैसों का खोज करने का जो है श्रेय किसको जाता है? बिल्कुल फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों, रैमजे को। नोट कर लीजिएगा, इट्स रैमजे। जी हाँ। अच्छा मैं क्वेश्चन पूछ सकता हूँ यहाँ पे आप लोगों से कि हाइड्रोजन जो पदार्थ है उसके खोजकर्ता कौन थे? नोट कर लीजिएगा कैवेंडिश। नोट कर लीजिएगा जो हाइड्रोजन खोजे थे वो कैवेंडिश था उनका नाम, ठीक है। चलिए अच्छा, ऑक्सीजन का तो शीले ने किया था उनका आविष्कार, ठीक है। चलिए याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे 28, इन भारतीयों में से किस भाग को या इन भारतीयों में से किसको भारत रत्न से नवाजा गया है? तो अटल बिहारी वाजपेयी हैं दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा Atal Bihari Vajpayee is the right answer. Answer हमारा क्या हो जाएगा 28 का, आंसर ए हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। और ये कब दिया गया था? तो 2014 में दिया गया था दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। आंसर हमारा 2014 होगा, कभी पूछे तो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे देखेंगे 29 का, ओशियमम, नोट कर लीजिएगा, ओशिमम ट्यूरिफ्लोरोम, नोट कर लीजिएगा, ओशिमम ट्यूरीफ्लोरोम, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा हो जाएगा डी दोस्तों। जी हाँ, ये तुलसी का वैज्ञानिक नाम है। तुलसी एक पौधा होता है जो कि आपके घर में भी होगा, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ओशिमम ट्यूलिरोफ्रोम, नोट कर लीजिएगा, फ्लोरम है, ठीक है, ट्यूलिरोफ्लोरम, ठीक है। थोड़ा सा नाम अटपटा है लेकिन ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं यहाँ पे दोस्तों थर्टी, कौन सी ग्रंथि है, कौन सी ग्रंथि पीत एक पाचन तरल पदार्थ स्रावित करती है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, आंसर हमारा बी हो जाएगा, यकृत, ठीक है। यकृत ग्रंथि जो है वो पीत जो है एक पाचन का तरल पदार्थ स्रावित करती है। यकृत जो है मानव शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि भी माना जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों थर्टी वन, अमोनिया क्लोराइड का रासायनिक रूप क्या है? अमोनिया क्लोराइड का रासायनिक सूत्र है, नोट कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे N H four C L, क्या है? N H four C L, note कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे डी हो जाएगा, है ना। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है? सबसे कम गलनांक किसका है? बिल्कुल आंसर हमारा हो जाएगा बी, नाइट्रोजन का सबसे कम गलनांक है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इंटरनेट का टीसीपी का पूरा रूप क्या है? इंटरनेट में टीसीपी, टीसीपी का पूर्ण रूप क्या है? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका पूर्ण रूप है transmission control protocol, transmission control protocol. क्या होगा आंसर यहाँ पे? डी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए question number thirty four, Indravati tiger reserve किस राज्य में है? इंद्रावती टाइगर रिजर्व, देखिए टाइगर रिजर्व से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस आपको दिए हुए हैं, क्वेश्चन आपको, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये है दोस्तों छत्तीसगढ़ में। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? C, Chhattisgarh is the right answer, ठीक है। टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट भी आपको बता दें कि बाघों की संख्या में वृद्धि लाने के लिए बनाया गया था और भारत में विश्व का सबसे अधिक बाघ जो है जनसंख्या है भारत में, ठीक है। भारत में अभी करीब उनतीस सौ उनहत्तर ऐसे अधिक बाघ हैं, उनतीस सौ उनहत्तर, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पे थर्टी फाइव है। चलिए पायरोल्यूसाइट, पायरोल्यूसाइट जो है एक अयस्क है, खनिज है, किसका? याद रखिएगा आंसर होगा मैग्नीज का। जी हाँ, मैग्नीज का ये अयस्क है पायरोल्यूसाइट। आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि आईएमएफ का पूर्ण रूप क्या है? आईएमएफ, चलिए ये क्वेश्चन बहुत इजी है लेकिन आपको जानना बहुत जरूरी है।
और इसका स्थापना दिवस कब है ये भी बताइएगा। आईएमएफ का पूर्ण रूप है दोस्तों, यहाँ पे लिख लीजिएगा जिन्होंने कर रहे हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यानी कि आंसर हमारा ए हो जाएगा, करेक्ट है। लेकिन इसका स्थापना दिवस कब है तो ये लिख लीजिएगा आप लोग 27 दिसंबर, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, 1945 में हुआ था इसका स्थापना। क्वेश्चन नंबर 37, आयरलैंड की राजधानी क्या है? आयरलैंड की राजधानी है दोस्तों, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, it's a D Dublin, note कर लीजिएगा, it's a Dublin, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों 38, उन देशों में से किसे यूनाइटेड किंगडम की आज़ादी मिली है? यूके से, जी हाँ, इन देशों में तो भारत को भी मिली है भाई, सबसे इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन तो। भारत के ऊपर शासन किया अंग्रेजों ने, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन, इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड, ये तीनों मिलकर बनता है, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन। दोस्तों आपको बता दें कि 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में पूर्वी देशों में व्यापार करने के लिए ग्रेट ब्रिटेन में एक कंपनी बनाया गया था और 1608 में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो भारत आई थी और वो भारत व्यापार करने नहीं आई थी, शासन करने आई थी हम पर। आंसर बी कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 39, इंटरनेट प्रोटोकॉल का आविष्कार किसने किया है? इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी, आईपी का नाम सुना होगा आप लोगों ने, आईपी एड्रेस वगैरह कुछ सुनते होंगे इंटरनेट की भाषा में, तो इसका आविष्कारक कौन है? जल्दी से आंसर कीजिएगा। बिल्कुल आंसर कीजिएगा ए, यानी कि विंट सर्फ है। आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, विंट सर्फ। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे 40। चलिए क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है और ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, थोड़ा आंसर ध्यान से दीजिएगा। एक उत्तल लेंस की शक्ति का पता लगाइए यदि छवि का गठन यानी कि जो उसके प्रतिबिंब का गठन लेंस में 10 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है, जब वस्तु को लेंस के दूसरे पक्ष पर ऑप्टिकल केंद्र यानी कि 40 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया हो। निकालिएगा इसको, आंसर आएगा 12.5 डायोप्टर, आंसर ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। डायोप्टर लेंस का क्या होता है? एसआई मात्रक होता है। क्या होता है लेंस का? क्या होता है एसआई मात्रक? तो डायोप्टर होता है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 41, बिजली के बल्ब की फिलामेंट से बनता है, बना होता है। चलिए बिजली का बल्ब किस का फिलामेंट जो होता है वो किससे बना होता है? जल्दी आंसर कीजिएगा फटाफट, 41 का आंसर कीजिएगा। बिजली का बल्ब जो फिलामेंट होता है, उसका बल्ब का फिलामेंट होता है वो किससे बना होता है दोस्तों? तो टंगस्टन से बना होता है। बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग, सही उत्तर है, इजी प्रश्न भी है। टंगस्टन का लगभग गलनांक कितना होता है ये बता दीजिए हमें, लगभग कितना गलनांक होता है लिख के बताइएगा आप लोग कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, इसका मतलब ये नहीं कि छोड़ देना है। जी हाँ, रिलेटेड क्वेश्चन तो बनेगा एग्जाम में। 3500 याद रखिएगा डिग्री सेल्सियस ये होता है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा इसका गलनांक लगभग। क्वेश्चन नंबर 42, किस आर्टिकल के तहत भारतवर्ष में 1975 में आपातकाल की घोषणा की गई थी?
भारतीय संविधान आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत भारतवर्ष में सन 1975 में, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर डी हो जाएगा, आपातकाल का घोषणा किया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43, भारतीय महाद्वीप में पहला उदयान मकबरा कौन सा था? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, भारतीय महाद्वीप में पहला उद्यान मकबरा कौन सा था? तो आंसर कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, पहला उद्यान है, उद्यान लिख दिया गया यहाँ पे, उद्यान मकबरा जो था वो हुमायूं का मकबरा था। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, यहाँ पे नोट कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 44 पे चलते हैं। क्वेश्चन पढ़िए इसको और आराम से आंसर कीजिएगा कि सामान्य संतुलन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था। ऑप्शन आपके सामने है, आंसर करने का कोशिश कीजिएगा। सामान्य संतुलन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो याद रखिएगा it's a Leon Walras. Note कर लीजिएगा, लियोन वॉलरस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45 पे चलते हैं कि भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए कौन शपथ दिलाता है? तो ये मैं बहुत बार बता चुका हूं, भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होता है वो भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, याद रखिएगा, राष्ट्रपति जो है आपका सूची अगर एक में है तो मुख्य न्यायाधीश जो है भारत का वो उसको वो क्या दिलाएगा? शपथ दिलाता है, याद रखिएगा। ठीक है, और त्याग पत्र, जी हाँ, राष्ट्रपति त्याग पत्र किसको दे सकता है? तो उपराष्ट्रपति को, ये याद रखिएगा। ठीक है, और उपराष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। ठीक है, और त्याग पत्र राष्ट्रपति को ही दे सकता है ये उपराष्ट्रपति। चलिए क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित घटनाओं का उनके घटनाक्रम अनुसार सही क्रम में लगाएं। चार घटना बताया गया भाई यहाँ पे। तो पहला घटना है यहाँ पे देखिएगा पूना समझौता, ये कब हुआ था? 1932 में, लिख लीजिए, साइड में लिखते रहिएगा आप लोग। भारत छोड़ो आंदोलन उसके बाद हुआ था, ये 1942 में। तीसरा हुआ था शिमला समझौता, कब हुआ था? तो 1945 में। ठीक, और आखिरी हुआ था 1946 में कैबिनेट मिशन। ठीक है, 1946 में, लिख लीजिएगा। तो पहला पूना समझौता, दूसरा आपका हुआ कौन? भारत छोड़ो, और तीसरा शिमला, और चौथा कैबिनेट मिशन। तो ये आपका सुमिलन है। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? 3 1 2 4, C is the right answer. Question number seven forty seven, वर्ष 1917 में महात्मा गांधी द्वारा चंपारण के कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हमारा हो जाएगा ए, सत्याग्रह। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, ये सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया गया था 1917 में, जो कि बिहार के एक किसान नेता थे राजकुमार शुक्ल, उन्होंने गांधी जी को चंपारण के लिए अनुरोध और आमंत्रण भी किया था। क्वेश्चन नंबर 48 दोस्तों, मवेशी घास निगलने के उपरांत उसे खाली जगह में संग्रहित करते हैं।
बिल्कुल अमाशय में। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? आंसर ए हो जाएगा, प्रथम अमाशय में, जिसको हम लोग र्यूमेन कहते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 49, निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर के विभिन्न अंगों का ऑक्सीजन वाहक है? आंसर कीजिएगा फटाफट यहाँ पे। जी हाँ, लाल रक्त कोशिकाएं is the right answer, A is the correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, वह वाहक का काम करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 50, मानव शरीर के गुर्दे इनमें कौन सा कलारी करते हैं? मानव शरीर के गुर्दे यानी कि जो गुर्दे यानी कि वृक्क होता है ये, जिसको हम लोग किडनी कहते हैं, ठीक है, तो बताएं जल्दी से यहाँ पे उत्सर्जन का कार्य करते हैं। जी हाँ, आंसर हो जाएगा ए, उत्सर्जन का कार्य ये करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, जब प्रकाश किसी किनारे या किसी दरार से गुजरती है तो खाली जगह की वजह से मुड़ जाती है। बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा विवर्तन के द्वारा मुड़ जाती है, आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52, मरुस्थल में मरीचिका यानी कि मृग तृष्णा है ना, मृग तृष्णा बनने का मुख्य कारण क्या है? मरीचिका या मृग तृष्णा कहते हैं इसको, मरुस्थल में जो बनते हैं। देखेंगे दूर से कि सामने इतनी दूर पे दिखेगा कि पानी है, है ना, पानी का वहां पे है या लहरें उठ रही है, आग लगा हुआ ऐसा कुछ प्रतीत होगा, वो मृग तृष्णा कहलाती है। तो आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे it's a सी, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परिवर्तन कहलाता है, आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 53, निम्नलिखित अभिक्रिया में रिक्त स्थान को भरे। तो अम्ल है, उसके बाद क्षारक है, और उसके बाद खाली जगह है, और उसके बाद पानी है। तो बताइए क्या होगा? ये अम्ल है भाई, है ना, ये अम्ल है यहाँ पे, ठीक है। तो अम्ल है अगर यहाँ पे दोस्तों और प्लस क्षारक है तो ये बनता है दोस्तों आपका नमक और पानी का घोल। तो नमक हो जाएगा यहाँ पे, D is the right answer. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 54, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का मुख्य लक्ष्य है दोस्तों, जी हाँ, हर गरीब के घर में, हर गरीब के घर में एलपीजी कनेक्शन को पहुंचाना। जी हाँ दोस्तों, ये कब शुरू किया गया था पता है आपको? आंसर कीजिए आप लोग भी कमेंट बॉक्स में, ये आप लोगों से ही पूछा जा रहा प्रश्न है, आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल याद रखिएगा, 2016 में शुरुआत किया गया था इसका, 1 मई को, लिख लीजिएगा, पूछेगा क्वेश्चन ये, आंसर सी कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 55, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? शायद बचपन से ही आप लोग पढ़ते आ रहे होंगे। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? जी हाँ, जे एल बियर्ड ने किया था। आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा हमारा। कब हुआ था? तो 1926 में हुआ था टेलीविजन का आविष्कार, लिख लीजिएगा। और माइकल फैराडे जो है वो क्या किए थे? ये डायनेमो का आविष्कार किए थे, लिख लीजिएगा आप लोग साइड में। क्वेश्चन नंबर 56, वॉलीबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं?
बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा छह खिलाड़ी होते हैं दोस्तों, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन और मैं पूछूं, पोलो देखा खेल आप लोगों ने, पोलो, उसमें कुल कितने खिलाड़ी होते हैं एक पक्ष में? तो चार खिलाड़ी होते हैं। टेनिस में तो एक या दो हो सकते हैं, अगर सिंगल है तो एक होगा और डबल है तो दो हो सकते हैं। बास्केटबॉल में पाँच हो सक पाँच होते हैं, ठीक है, याद रखिए एक पक्ष की बात हो रही है। वाटर पोलो में तो सात होते हैं। ये देखिएगा दोनों चीज कंफ्यूज मत होइएगा, पोलो अलग खेल है, वाटर पोलो अलग है। वाटर पोलो में सात पक्ष सात खिलाड़ी होते हैं एक पक्ष में, ठीक है, और कबड्डी में भी सात होते हैं, ये भी लिख लीजिएगा आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर 57, चलिए मिलान कीजिए भाई, बहुत दिन के बाद ये क्वेश्चन आया है, थोड़ा मिलान करने का, मिलान करते हैं। क्वेश्चन है कि लिंगराज मंदिर उड़ीसा का किससे संबंधित रखेंगे इसको आप? बिल्कुल भगवान शिव का है ये मंदिर भाई, नोट कर लीजिएगा। तिजारा मंदिर राजस्थान का, ये दोस्तों नोट कर लीजिएगा, महावीर भगवान का मंदिर है, जी हाँ, जो कि आपके भगवान महावीर का मंदिर है, नोट कर लीजिएगा, यहाँ पे ये हो जाएगा। अगला है वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति का, तो ये हमारे भैया विष्णु जी मंदिर है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, ये कुछ इस तरह से मैच होगा आपका। आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल C A B, answer B हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं दोस्तों यहाँ पे 58, सिलेक्शन डे नामक किताब किसने लिखी है? सिलेक्शन डे नामक पुस्तक किसने लिखी है? बिल्कुल आंसर कीजिएगा ए अरविंद अडिगा ने, नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा ए हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश ब्रिक्स समिति का सदस्य नहीं है? ब्रिक्स एक देशों का समूह है दोस्तों, ठीक है, आप लोग बताएं जल्दी से कि इनमें से कौन सा ऐसा देश है जो कि इसमें शामिल नहीं है। जल्दी से आंसर बताइएगा आप लोग यहाँ पे। जी हाँ, आइसलैंड जो है वो इस देश के ग्रुप में शामिल नहीं है। बी फॉर ब्राजील है, आर फॉर रशिया है, I for India है, सी फॉर चाइना है और एस फॉर साउथ अफ्रीका है, लेकिन यहाँ पे आइसलैंड इसमें शामिल नहीं है इस ग्रुप में। चलिए आखिरी प्रश्न है, और आखिरी प्रश्न का उत्तर देने से पहले थोड़ा सा आप लोगों से मैं बोलूंगा कि वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, ठोकिए, जितना क्वेश्चन को है उतना कम से कम लाइक तो कम से कम ठोक के जाइए आप लोग जितने लोग देख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आंसर कीजिएगा, प्रथम भारतीय संप्रेषण सैटेलाइट एप्पल छोड़ा गया है। बिल्कुल यहाँ पे आंसर करेंगे क्या दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों, आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। बिल्कुल बहुत सही उत्तर कर रहे हैं, अगर आप लोग उत्तर कर रहे हैं दोस्तों 19 जून 1981 में, ठीक है, आंसर हमारा सी हो जाएगा। ओके, तो आज के इस प्रश्नों में जितने भी प्रश्न आपसे यहाँ पे पूछे गए 60 प्रश्नों में कितने उत्तर आपने सही किए और कितने गलत हुए ये कैलकुलेट कीजिएगा, और कितने नंबर आ रहे हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन का नंबर यहाँ पे 2 रखा मैंने, और कटअप होने पे यानी कि गलत होने पे 0.2 नंबर कट जाएगा, तो वो हटा लीजिएगा 0.2, लेकिन सही नंबर 2 नंबर का सिलेक्शन जरूर सोचिएगा कितना कर पा रहे हैं आंसर यहाँ पे। तो जज कीजिए खुद को इस टेस्ट देकर, लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए। रोज शाम को आठ बजे ये वीडियो आपको अपडेट कर दिया जाएगा, जैसा कि अभी आपको किया गया है। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं सुबह के वीडियो में नौ बजे। आप लोग सभी जुड़िएगा और पीडीएफ जाके आप लोग YT Education के टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड भी कर लीजिए। Okay, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।